हेलो दोस्तों दोस्तों अगर आप SSB, SSC, सीजीएल या किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो हमारी ये वीडियो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल साबित होगी। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम general knowledge से रिलेटेड कुछ Important Questions लाए हैं, तो I hope कि आपको इससे आने वाले एग्जाम्स में मदद मिलेगी। दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन जरूर प्रेस करें और वीडियो अगर अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर भी ज़रूर करें। तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की ये वीडियो। तो दोस्तों तैयार रहें अपने अपने आंसर्स देने के लिए। पहला क्वेश्चन है Ujjayi dam is located in which of the states. आपको बताना है उज्जैनी डैम किस रियासत में आता है। ऑप्शन है आपके पास गुजरात, महाराष्ट्र, उत्तराखंड या फिर राजस्थान। शाबाश दोस्तों, अपना अपना आंसर लिखें, ट्राई कीजिए खुद से आंसर देने की। आंसर नहीं भी पता एटलीस्ट आप कोशिश तो करें। इसका सही आंसर है पार्ट बी महाराष्ट्र। दोस्तों याद रखें कि उज्जैनी डैम को बनाया गया था 1969 में और ये वाटर सप्लाई और इरिगेशन पर्पस के लिए बनाया गया है। जब हम इसकी पावर कैपेसिटी की बात करते हैं तो इसकी पावर कैपेसिटी सिर्फ 12 मेगावाट्स है। दोस्तों याद रखें कि उज्जैनी डैम को भीमा डैम या भीमा इरिगेशन प्रोजेक्ट भी कहते हैं और ये भीमा रिवर पे आता है। Next question, where is White Cliff Island sanctuary situated. आपको बताना है व्हाइट क्लिफ आइलैंड सेंचुरी कहां पर है। ऑप्शन है आपके पास उड़ीसा, कर्नाटका, अंडमान एंड निकोबार आइलैंड या फिर सिक्किम। शाबाश दोस्तों, अपना अपना आंसर ट्राई करें। नीचे कमेंट सेक्शन में अपना अपना आंसर लिखें जल्दी से। आंसर नहीं भी पता एटलीस्ट आप कोशिश करें, ट्राई करें। इसका जो सही आंसर है वो है part C Andaman and Nicobar. जी हाँ दोस्तों, याद रखें कि इसको इस्टेब्लिश किया गया था 1987 में और इसका टोटल एरिया है 0.47 square kilometres. Next question, where is Lloyd's botanical garden situated. आपको बताना है लॉयड्स बॉटनिकल गार्डन कहां पर है। ऑप्शन है आपके पास दार्जिलिंग, अमृतसर, बेंगलुरु या फिर अहमदाबाद। शाबाश दोस्तों, जल्दी जल्दी से अपना अपना आंसर लिखें कमेंट सेक्शन में। ट्राई कीजिए खुद से आंसर देने की। शाबाश, जल्दी से। कहां पर है लॉयड्स बॉटनिकल गार्डन? इसका सही आंसर है पार्ट ए दार्जिलिंग। जी हाँ दोस्तों, याद रखें कि वेस्ट बंगाल के दार्जिलिंग में है लॉयड्स बॉटनिकल गार्डन। दोस्तों याद रखें कि लॉयड्स बॉटनिकल गार्डन 1878 में इस्टेब्लिश की गई। इसको विलियम लॉयड के नाम पे रखा गया जिसने इस बॉटनिकल गार्डन के लिए ज़मीन दी थी। दोस्तों याद रखें कि इसका एरिया है 16 हेक्टेयर्स और इसमें मुख्तलिफ़ तरह के पेड़ पौधे पाए जाते हैं, जिनमें कुछ रेयर टाइप के बैम्बू है, ओक है, मैग्नोलिया है। तो इसी तरह के मुख्तलिफ़ जो पेड़ पौधे हैं यहाँ पर पाए जाते हैं। Next question, Hojagiri is a folk dance performed in which state? आपको बताना है होजागिरी किस स्टेट का फोक डांस है। ऑप्शन है आपके पास मध्य प्रदेश, गोवा, कर्नाटका या फिर त्रिपुरा। शाबाश दोस्तों, ट्राई करें खुद से आंसर देने की। कमेंट सेक्शन में अपना अपना आंसर लिखें। इसका जो सही आंसर है वो है पार्ट डी त्रिपुरा। जी हाँ दोस्तों, होजागिरी त्रिपुरा का एक डांस है। ये होजागिरी एक फेस्टिवल है, त्रिपुरा में मनाया जाता है। तो उस मौके पर या लक्ष्मी पूजा के मौके पर ये डांस किया जाता है और इस डांस में मर्द और औरतें हिस्सा लेती हैं। Next question, Mathura is based along the banks of which river? आपको बताना है मथुरा किस रिवर पे सिचुएटेड है। ऑप्शन है आपके पास यमुना, सरस्वती, गंगा या फिर गोमती। शाबाश दोस्तों, जल्दी जल्दी से अपना अपना आंसर लिखें। अगर नहीं भी पता है तो एटलीस्ट आप ट्राई करें। कमेंट सेक्शन में अपना अपना आंसर लिखें। इसका जो सही आंसर है वो है पार्ट ए यमुना। दोस्तों याद रखें कि मथुरा हिंदू रिलीजन के लिहाज से बहुत ही इम्पोर्टेंट प्लेस है, क्योंकि यहाँ पर कहा जाता है कि हिंदू गॉड कृष्णा का जन्म हुआ था। Next question, the Renuka Sagar dam is located in which state? आपको बताना है रेणुका सागर डैम किस स्टेट में है। ऑप्शन है आपके पास गुजरात, कर्नाटका, महाराष्ट्र या फिर वेस्ट बंगाल। शाबाश दोस्तों, अगर आंसर पता है तो नीचे कमेंट सेक्शन में अपना अपना आंसर लिखें। आंसर नहीं भी पता एटलीस्ट आप ट्राई करें। तो इसका जो सही आंसर है वो है part B, that is Karnataka. दोस्तों याद रखें कि रेणुका सागर डैम को बनाया गया था 1974 में। दोस्तों याद रखें कि इस डैम को नाविला तीर्था डैम भी कहते हैं और ये डैम बना है मालाप्रभा रिवर पर। इसकी हाइट 155 मीटर्स है और इसकी लेंथ तकरीबन 41 मीटर्स है। दोस्तों याद रखें कि रेणुका सागर डैम की रिलीजियस इंपॉर्टेंस भी है, क्योंकि कहा जाता है कि श्री कुमारा स्वामी जी जो तपोवन के थे उन्होंने यहाँ पर पूजा वगैरह की थी और इस हिसाब से यहाँ इस डैम की रिलीजियस वैल्यू भी है।
नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन अच्छे से याद रखिएगा, where is Eravikulam national park located? आपको बताना है इराविकुलम नेशनल पार्क कहाँ पर है। ऑप्शन है आपके पास तमिलनाडु, केरला, महाराष्ट्र या फिर हिमाचल प्रदेश। शाबाश दोस्तों, जी जिसको आंसर पता है तो नीचे कमेंट सेक्शन में अपना अपना आंसर लिखें। इराविकुलम नेशनल पार्क कहाँ पर है? इसका सही आंसर है पार्ट बी केरला। दोस्तों याद रखिएगा कि इसको इस्टेब्लिश किया गया था थर्टी फर्स्ट ऑफ मार्च यानी 31 मार्च 1978 को। दोस्तों याद रखें कि इसका एरिया है 97 स्क्वायर किलोमीटर्स और ये फेमस है एक एनिमल के लिए जिसका नाम है नीलगिरी तहर। तो दोस्तों ये थे कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन general knowledge से रिलेटेड। आई होप कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। दोस्तों मिलते हैं कल एक नए वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।